तू चले संग चले सभी गुल, अपना है ये ख्याल, अपना है ये ख्याल। देखी ऐसी आइटम छोरी, कच्ची कच्ची सी कोरी कोरी, इस्माइल रुके ना देखा उसे जो अपन की गई रे। अकल मारी, अकल मारी, अकल मारी, सकता सकतारी।
दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे साउथ इंडियन सिनेमा या यूं कहें इंडियन सिनेमा के one of the legendary director S Shankar की फिल्मों में रखे जाने वाले बहुत ही अलग गानों और उनके पिक्चराइजेशन के बारे में, जो अपनी लगभग हर एक फिल्म में कोई ना कोई गाना ऐसा रखते हैं जो कि ऑडियंस ने इसके पहले तक कभी देखा नहीं होता है। और हर बार Director s Shankar अपनी फिल्मों में ऐसे ही अलग अलग गानों से लोगों को हमेशा ट्रीट देते हैं। यहाँ तक कि बहुत सारे फिल्म मेकर्स तो ये मानते हैं कि गाने फिल्म का हिस्सा ही नहीं होते हैं, इस वजह से केवल गानों के ऊपर बहुत ज़्यादा पैसा खर्च नहीं करना चाहिए। लेकिन Director Shankar की सोच यहाँ पर एकदम अलग है। वो अपनी फिल्म में ऐसे ही बहुत ज़्यादा महंगे गाने रखते आए हैं। मतलब ये केवल अभी की बात नहीं है, नाइन्टीज़ में भी अगर आप उनकी फिल्मों के गाने देखेंगे तो वहाँ पर भी आपको बहुत सारे स्पेशल इफेक्ट्स देखने के लिए मिलेंगे, जो आपको लगभग चार से पाँच मिनट के लिए एक अलग ही दुनिया में ले जाएंगे। Director Shankar हमेशा अपनी फिल्मों के बहुत ज़्यादा महंगे बजट के लिए भी जाने जाते हैं और उनकी हर एक आने वाली फिल्म उनकी पिछली फिल्म का रिकॉर्ड तोड़ते हुए दिखाई देती है। फिर चाहे उनकी फिल्म इंडियन हो, aparichit हो, रोबोट हो, आई हो या फिर 2.0 हो, उनकी ये सारी फिल्में उस टाइम पर आई बहुत महंगे बजट की फिल्में थीं। यहाँ तक कि फिल्म का बजट तो ठीक है, कई बार उनकी फिल्मों में रखे जाने वाले गानों का बजट ही इतना ज़्यादा हो जाता है जितने बजट में दूसरे फिल्म मेकर्स एक फिल्म बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। सन उन्नीस सौ अंठानवे में आई Director Shankar की ऐश्वर्या राय और प्रशांत के साथ फिल्म जीन्स में तो उन्होंने एक ऐसा गाना रखा जिस गाने को दुनिया में अलग अलग जगह पर सेवन वंडर्स पर फिल्माया गया था। मतलब s Shankar ने केवल अपने फिल्म के इस गाने के लिए लगभग बत्तीस हज़ार से भी ज़्यादा किलोमीटर का सफ़र तय किया था और उस टाइम पर केवल इस गाने को फिल्माने में कितना ज़्यादा खर्च हुआ आप अच्छे से सोच सकते हैं। हालांकि इस बारे में Director Shankar से भी उनके एक इंटरव्यू में पूछा गया कि वो अपनी फिल्मों के गानों को इतना बड़ा क्यों बनाते हैं और उनको क्यों इतनी रेयर locations में इतने महंगे बजट में शूट करते हैं। इस बारे में Director Shankar ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि उनकी ऑडियंस एकदम अलग है। जो ऑडियंस उनकी फिल्मों की एकदम लॉयल फैंस हैं वो उनकी फिल्म बनाने के तरीके को बहुत अच्छे से जानती है और Director Shankar भी कहते हैं कि वो अपनी ऑडियंस को चीट करना नहीं चाहते हैं, क्योंकि अगर ऑडियंस थिएटर में केवल ये भरोसा करके आती है कि ये Director s Shankar की फिल्म है तो ये ज़रूर बहुत अच्छी फिल्म होगी, और अगर ऑडियंस के उनके ऊपर इतने भरोसे के बाद भी वो ऑडियंस को कुछ अलग नहीं दिखा पाते हैं तो ये ऑडियंस के साथ चीट करना हो जाएगा। उनकी ऑडियंस हमेशा ये डिमांड करती है कि ये Director Shankar की फिल्म है तो इसमें गाने भी बहुत ही अलग तरह के होंगे और ज़रूर कुछ ऐसी locations होंगी या कुछ ऐसे ग्राफिक्स होंगे जो इसके पहले लोगों ने कभी नहीं देखे होंगे। इस वजह से Director s Shankar अपनी फिल्मों में हमेशा ऐसे गाने रखते आए हैं। अनिल कपूर की फिल्म नायक का ये गाना आपको जरूर याद होगा, जहां पर हमें बहुत सारे स्पेशल इफेक्ट्स देखने के लिए मिले। मतलब आप जितना सोच सकते हैं उससे भी बहुत ज़्यादा अलग तरह के इफेक्ट हमें इस गाने में देखने के लिए मिले थे, जबकि इस गाने में दिखाए गए इफेक्ट का फिल्म की कहानी से कोई भी लेना देना नहीं था।
चियान विक्रम की सन 2012 में आई फ़िल्म आई का भी ये गाना आपको बहुत अच्छे से याद होगा, जहाँ पर Director Shankar की क्रिएटिविटी आप देखिए कि एक चलती हुई बाइक पूरी की पूरी एक लड़की में बदल जाती है और ये बाइक से लड़की में होने वाला ट्रांसफॉर्मेशन इतना स्मूथली होता है कि लोग अपनी आंखों पर भरोसा नहीं कर पाते हैं। फ़िल्म आई के इस गाने में केवल एक ही स्पेशल इफेक्ट्स नहीं था, इस गाने में इतने सारे इफेक्ट रखे गए थे जो वाकई में इस बात को फील करवा देते हैं कि ये Director s Shankar की फ़िल्म है और उनके अलावा शायद ही कोई और ऐसा कर पाए। इसी गाने में अंकुरित अनाज से एक लड़की का बन जाना, जिम करते हुए डंबल से एक लड़की का बन जाना, साबुन के झाग से लड़की बन जाना, चलते हुए टीवी से लड़की का बाहर निकलना और टीवी का डांस करना, नोकिया मोबाइल का लड़की में ट्रांसफॉर्मेशन हो जाना, मतलब वाकई में आप जितना सोचेंगे उससे कहीं ज़्यादा आपको Director s Shankar की फ़िल्म में देखने के लिए मिलता है। और उनकी अपनी फ़िल्मों में गानों को इतना ज़्यादा स्पेशल बनाने की क्वालिटी अभी की नहीं है। अगर आप उनकी पहली फ़िल्म भी उठाकर देखेंगे जो सन उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई थी, फ़िल्म थी Gentleman. फ़िल्म Gentleman Shankar ने ही लिखी थी और बतौर डायरेक्टर ये उनकी पहली फ़िल्म थी। इसमें हमें लीड एक्टर के तौर पर अर्जुन सरजा और मधु नजर आए थे। ये बात है सन उन्नीस सौ तिरानवे की, जिस टाइम पर फिल्मों में स्पेशल इफेक्ट्स इतने ज़्यादा नहीं रखे जाते थे। उस टाइम पर वीएफएक्स तो बिल्कुल होते भी नहीं थे, जो होता था एकदम रियल ही होता था। उस टाइम पर चलो फिल्मों में तो स्पेशल इफेक्ट्स की बात मान भी सकते हैं, लेकिन गानों में कौन स्पेशल इफेक्ट्स यूज करता है। लेकिन Director Shankar ने ऐसा किया, उन्होंने अपनी पहली ही फिल्म में एक ऐसा ही बिल्कुल अलग गाना रखा जिसमें हमें उस टाइम के हिसाब से काफ़ी सारे स्पेशल इफेक्ट्स देखने के लिए मिले। ये गाना था चिक्कू बिक्कू रायले, जिसको प्रभु देवा और गौतमी के ऊपर फिल्माया गया था। और ये ऐसा पहला गाना था जब हमें प्रभु देवा स्क्रीन पर नजर आए थे और उनका डांस हमें देखने के लिए मिला। इस गाने का म्यूजिक अच्छा था जो कि ए आर रहमान ने दिया था, स्पेशल इफेक्ट्स थे और प्रभु देवा की कोरियोग्राफी वाकई में देखने लायक थी। और इसी गाने से शुरुआत हुई आगे चलकर शंकर की फिल्मों में इसी तरह से और भी अलग अलग गाने रखे जाने की, जिन्हें देखकर वाकई में लोगों को लगे कि वाकई में क्या गाना बनाया है। Director Shankar की फिल्म Gentleman का हिंदी में आगे चलकर महेश भट्ट ने सन उन्नीस सौ चौरानवे में रीमेक बनाया। महेश भट्ट ने उस टाइम पर इसके हिंदी वर्जन में चिरंजीवी को साइन किया और फिल्म का नाम रखा द Gentleman. फ़िल्म के गानों को हिंदी में कंपोज किया अनु मलिक ने, लेकिन उन्होंने ज़्यादातर गानों की धुनें ए आर रहमान के गानों की ही रखी। फिल्म Gentleman में प्रभु देवा के ऊपर फिल्माए गए इस गाने को हिंदी वर्जन में चीका पीका रीका बुम बोले के नाम से फिल्माया गया था, जिसमें चिरंजीवी हमें डांस करते हुए नजर आए थे। हालांकि इस गाने में चिरंजीवी के डांस स्टेप्स भी बहुत अच्छे थे, लेकिन इसमें तमिल के ओरिजिनल गाने के जैसे स्पेशल इफेक्ट्स बिल्कुल भी नहीं रखे गए। सन उन्नीस सौ तिरानवे में फिल्म Gentleman के बाद Director s Shankar की दूसरी फिल्म सन उन्नीस सौ चौरानवे में Kadhalan के नाम से रिलीज हुई, जिसमें उन्होंने लीड एक्टर के तौर पर प्रभु देवा को साइन किया और उनके अपोजिट हमें नगमा नजर आई। उनकी फिल्म Kadhalan सुपरहिट रही और इसका म्यूजिक भी ए आर रहमान ने ही कंपोज किया। एक्चुअली फिल्म Kadhalan को हिंदी में हमसे है मुकाबला के नाम से हिंदी में डब करके भी रिलीज किया गया था, तो शायद आपने फिल्म Kadhalan के ये हिंदी गाने जरूर सुने होंगे। जैसे फिल्म का एक गाना था मुकाबला मुकाबला होगा। गाने की स्टार्टिंग भी काफ़ी अलग हटकर थी, जहां पर नगमा एक घोड़े पर बैठकर प्रभु देवा को बचाकर ले जाती हैं। यहाँ तक तो सब कुछ ठीक था, लेकिन फिल्म के गाने में हमें कुछ ऐसी चीज़ें देखने के लिए मिली जिन्होंने उस टाइम पर वाकई में लोगों के दिमाग को एकदम हिला के रख दिया और सोचने के लिए मजबूर कर दिया। जब गाने के लगभग आखिरी एक मिनट में हमें प्रभु देवा डांस करते हुए नजर आते हैं जिसमें दो काउ बॉय आके प्रभु देवा को गोली मारते हैं और उनके शरीर का वो हिस्सा गायब हो जाता है। ना कपड़ों के अंदर से उनके हाथ दिखते हैं, ना उनके पैर दिखते हैं, ना ही उनका चेहरा दिखता है। और बाद में कुछ ऐसे ही वो हमें यहाँ पर डांस करते हुए दिखाई देते हैं। वैसे आप सोच सकते हैं कि गाने में उस टाइम पर इतनी ज़्यादा क्रिएटिविटी की ज़रूरत भी नहीं थी। अगर इस गाने में इतने सारे इफेक्ट की जगह पर एक नॉर्मल सा गाना भी रखा जाता तो वो भी शायद लोगों को पसंद आता। लेकिन ये कैसे हो सकता है? ये Director Shankar की फिल्म थी तो हमें वहाँ पर कुछ ना कुछ तो स्पेशल देखने के लिए ही मिलना था। इस गाने के लास्ट में दिखाया गया प्रभु देवा का ये डांसिंग स्टेप इतना ज़्यादा पॉपुलर हुआ कि आगे चलकर इसके बहुत सालों बाद रीमेक वर्जन में भी हमें प्रभु देवा कुछ ऐसे ही डांस करते हुए नजर आए थे। मतलब आप सोच सकते हैं कि उस टाइम पर शंकर के द्वारा क्रिएट की गई ऐसी चीज़ को दोबारा से क्रिएट करने की कोशिश की गई। मतलब उनकी जो थिंकिंग प्रोसेस है वो कितने आगे की है। इसी फिल्म का एक और बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर गाना था Urvashi Urvashi take it easy Urvashi. इस गाने में प्रभु देवा के डांस स्टेप्स तो एकदम अलग थे ही, लेकिन इसका पिक्चराइजेशन भी बिल्कुल अलग था। जहाँ पर इस गाने के वीडियो सॉन्ग में हमें एक टनल दिखाई जाती है, एक ट्रांसपेरेंट बस दिखाई जाती है। इसके अलावा भी इस गाने में और भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी थीं जो वाकई में देखने लायक थीं। इसी फिल्म का एक और गाना था सुनरी सखी, जिस गाने में भी हमें प्रभु देवा को सोचते हुए दिखाई देते हैं और बाद में उनकी इमेजिनेशन को शंकर ने कुछ ऐसे फिल्माया कि प्रभु देवा और नगमा दोनों ही हमें कुछ ऐसे उड़ते हुए दिखाई देते हैं और जाकर बर्फ की वादियों में चले जाते हैं। हालांकि हम मान सकते हैं कि इस गाने में एडिटिंग उतनी अच्छी नहीं रखी गई थी, लेकिन फिर भी Director Shankar ने इस गाने में एक जान डालने की कोशिश की जो गानों के लिरिक्स के हिसाब से और सिचुएशन के हिसाब से बिल्कुल मैच करती है। मतलब शंकर की फिल्मों के लिए गाने ऐसे नहीं हैं कि कोई भी गाना कैसे भी शूट करके बीच में कहीं पर भी डाल दो। वो अपनी फिल्मों के चार से पाँच मिनट के गाने में भी हमें कुछ ऐसी चीज़ें दिखा देते हैं जो हमारे लिए एकदम नई होती हैं, फिर चाहे वो गाने में रखे गए स्पेशल इफेक्ट्स हों या फिर गाने को कुछ ऐसी रेयर लोकेशन पर फिल्माया जाना जो शायद हमने इसके पहले कभी नहीं देखी होंगी। उनकी इसी फिल्म में एक गाना और रखा गया था। एक्चुअली ये गाना नहीं, एक रैप गाना था। ये गाना था पट्टी रैप। मतलब आप सोच सकते हैं कि कितने आगे की थिंकिंग थी जो उन्होंने इतने पहले ही अपनी फिल्म में ऐसा रैप गाना रखा था। उनकी फिल्म में रखा गया ये रैप गाना भी बहुत अलग हटकर था जो शायद आपने अपने बचपन में सुना होगा और आपको काफ़ी पसंद भी आया होगा। आगे चलकर भी Director Shankar की लगभग हर फिल्म में कुछ ऐसे ही गाने रखे गए जिन गानों ने लोगों को एकदम अलग तरह का ही एहसास कराया। तो इस वीडियो में इतना ही। इसके अगले पार्ट में हम Director Shankar की फिल्मों में रखे गए ऐसे ही गानों के बारे में बात करेंगे जिन गानों को फिल्माने के लिए Director Shankar ने पानी की तरह पैसा बहाया, लेकिन ये गाने उन्होंने फिल्म में जरूर रखे। अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो और Director Shankar के कुछ और ऐसे ही यूनिक गानों के बारे में आप जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। मैं इसका दूसरा पार्ट बहुत जल्दी अपलोड करूँगा। तो मिलते हैं आप सबसे इसके अगले पार्ट में।